नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा और इस कार्यक्रम में मेरे साथ होंगे भाषा और उर्मिलेश। अजीबोगरीब बात नहीं लगती आपको? एक और सरकार गिरने की कगार पर है महाराष्ट्र। जी हां, पिछले ढाई साल से जब से Uddhav Thackeray उसके मुख्यमंत्री बने थे एनसीपी और कांग्रेस के सहयोग से, तब से सरकार मोदी सरकार को खटक रही थी और अब रहस्यमय तरीके से Eknath Shinde बगावत करते हैं, विधायकों को लेकर पहले सूरत और बाद में Assam आते हैं और सारा खेल पलट जाता है। इस वक्त अधिकतर विधायक उनके साथ हैं और आज इंडिया की बात में हम उसकी विस्तृत चर्चा करने वाले हैं। तीन पहलू हैं इसके। पहलू नंबर एक, आखिर इस पूरे घटनाक्रम के लिहाज से महाराष्ट्र की क्या अहमियत है भाजपा और देश की सियासत की निगाह से। मुद्दा नंबर दो, किस तरह से जांच एजेंसीज का इस्तेमाल हो रहा है। जी हां, इन्हीं जांच एजेंसीज के इस्तेमाल की बदौलत मामला आज यहां तक पहुंच गया है। और मुद्दा नंबर तीन, क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi विपक्ष मुक्त भारत चाहते हैं? तो आइए सबसे पहले हम रुख करते हैं पहले पहलू का कि आखिर महाराष्ट्र की क्या सियासत है, खासकर 2024 की पृष्ठभूमि में, लोकसभा चुनावों की पृष्ठभूमि में। इस खबर का क्या है पंच, रुख करते हैं उर्मिलेश का।
अभिसार, मैं समझता हूं कि सबसे पहला जो कारण है वो ये है कि कारपोरेट का अपने देश में जो सबसे बड़ा सदर मुकाम है वो मुंबई है, और मुंबई में 2024 से पहले अपनी सरकार पाना कौन नहीं चाहेगा, केंद्र की सरकार, वो भी मोदी और शाह जी की सरकार। और दूसरा जो इससे जुड़ा पहलू है कि मुंबई में यानी महाराष्ट्र में एक दूसरी हिंदुत्ववादी पार्टी अगर सरकार चलाती है तो ये बड़ी हिंदुत्ववादी पार्टी के लिए बड़ा मुश्किल है, तो Shiv Sena को डिसमेंटल करना।
शुक्रिया उर्मिलेश जी। इस खबर का क्या है पंच, भाषा बताएंगे।
अभिसार, एक बात बहुत साफ है कि 2024 से पहले भाजपा यह संदेश देना चाहती है कि कोई भी जगह जो विपक्ष की पार्टियां हैं, जो सरकारें चला रही हैं, आप वोट किसी को भी दें, सरकार हम बनाएंगे। ये नया नॉर्मल बना रहे हैं, खरीद बिक्री नया नॉर्मल है, नया एजेंडा है मोदी Amit Shah सरकार का। अभिसार, आपका क्या है पंच इस खबर पर?
शुक्रिया भाषा। इस खबर का मेरा पंच है दोस्तों, हालांकि जो बड़े मुद्दे हैं वो उर्मिलेश और भाषा बता चुके हैं, मगर मैं इसका एक तीसरा पहलू देख रहा हूं। इसके जरिए कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी या ये कहा जाए आरएसएस महाराष्ट्र की बुनियादी संस्कृति पर वार कर रही है, उसके सेक्युलर इथॉस पर वार कर रही है। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आपने देखा होगा किस तरह से शाहरुख खान के बेटे Aryan Khan पर को टारगेट किया गया, सुशांत सिंह राजपूत के बहाने देश के संघीय ढांचे पर वार किया गया और उसके जरिए मुंबई फिल्म इंडस्ट्री को टारगेट किया गया। यही नहीं, कश्मीर फाइल्स और बाद में सम्राट पृथ्वीराज चौहान जो फिल्में हैं उसके जरिए भी पता चल रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अपने प्रोपेगेंडा वाली फिल्में मुंबई पर हावी कर रही है और इसके जरिए पूरे देश पर। तो मुझे लगता है इसके जरिए कहीं ना कहीं महाराष्ट्र की बुनियादी सेक्युलर संस्कृति पर वार करने का प्रयास किया जा रहा है। और आइए अब इस खबर को चर्चा करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि हमने कहा कि यह देश की वित्तीय नब्ज है महाराष्ट्र। यही नहीं, आप जानते हैं कि साल के अंत में गुजरात के चुनाव होने वाले हैं। आ, अगर ये सरकार गिर जाती है, जिसकी गुंजाइश बताई जा रही है उर्मिलेश जी, तो जाहिर सी बात है मीडिया उसे मास्टर स्ट्रोक बताएगा। सबसे शॉकिंग बात यह है, ये कहा जाए सबसे शर्मनाक बात यह है कि उस सरकार को इस गैर वाजिब ढंग से गिराकर आ, उसे एक उपलब्धि के तौर पर पेश किया जाएगा उन चुनावों में। यानी कि यह अपने आप में नैतिकता और लोकतंत्र दोनों का किस तरह से ह्रास है, दोनों का किस तरह से अपमान है उर्मिलेश जी, यह पता चलता है।
अभिसार, बिल्कुल सही आप कह रहे हैं कि देश का जो मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया, खासकर जो टेलीविज़न है, वो जिस तरह इस घोर लोकतंत्र विरोधी कार्रवाई को अभिनंदन उसका करता नजर आ रहा है या मास्टर स्ट्रोक की तरह पेश कर रहा है, शर्मनाक है। राजनीतिक तौर पे तो शर्मनाक है ही है जो कुछ कर रही है भारतीय जनता पार्टी, लेकिन मीडिया जैसे ग्लोरीफाई कर रहा है, जैसे कोई बहुत बड़ा यज्ञ हो रहा हो, बहुत ही कोई पवित्र काम हो रहा हो, कहीं क्रिटिकल आवाजें नहीं है। तो मैं समझता हूं कि आप समझ सकते हैं कि भारत का मीडिया कैसा है और इसीलिए न तो राजनीतिक दल लोकतंत्रवादी रह गए हैं और न तो मीडिया लोकतंत्र का प्रहरी रह पाया है। ये भारत के लोकतंत्र का, अगर कोई लोकतंत्र नाम की चीज बची है तो उसका एक सबसे भयानक ये तस्वीर पेश करती है घटना। दूसरी बात जो आप कह रहे हैं कि देखिए, अब भारतीय जनता पार्टी जो महाराष्ट्र में कर रही है, इसकी परियोजना बहुत पहले बन गई थी। बार बार नेताओं के बयान आ रहे थे और दूसरे प्रदेशों के कि बहुत जल्दी हम टेक ओवर करेंगे, बहुत जल्दी हम टेक ओवर करेंगे। तो ये एक तरह
नहीं, और इस तरह से बताना जैसे कोई बहुत बड़ी उपलब्धि है। Gajendra Singh Shekhawat एक बयान दे रहे थे कि अगर सचिन पायलट ने साथ दिया होता तो राजस्थान भी गिर जाता।
राजस्थान में भी हम
मतलब क्या तरीका है भाई, ये कोई क्या गर्व करने वाली बात
एग्जैक्ट
नहीं, देखिए, मुझे लगता है कि पूरा माहौल बना दिया गया है कि हम जब खरीदें और बेचें, मतलब लोकतंत्र में इस तरह की बिक्री होना, और जो वीडियोस आए हैं कि किस तरह से सूरत से जो ले गए हैं लोगों को गुवाहाटी, Assam जो ले गए हैं, पुलिस घसीट घसीट, मतलब इससे ज्यादा शर्मनाक क्षण भारतीय लोकतंत्र के लिए कुछ और नहीं हो सकता।
है? पुलिस घसीट घसीट के प्लेन के अंदर डाल रही है।
और वह भी तब जब Assam इतने भीषण बाढ़ में है, पूरी सरकार वहां पर करोड़ों रुपए, मतलब जो पूरे डिटेल्स हैं, करोड़ों रुपए इन विधायकों पे खर्च कर रही है।
हम्म।
और यह नया नॉर्मल है जिसको मीडिया सेलिब्रेट कर रहा है, एक एक करके खबरें बता रहे हैं, अरे नहीं ये भी शामिल हो गए, ये भी यहाँ बैठे हैं, सत्तर कमरे दर्ज हैं। अब आप ये देखिए, इससे ज्यादा शर्मनाक अभिसार क्या होगा कि जी
और भाषा मी, भाषा मीडिया यह भी सवाल नहीं कर रहा है कि हेमंत बिस्वा के सामने चुनौती Assam की बाढ़ है। हेमंत बिस्वा से जब सवाल पूछा जा रहा है तो कहते हैं मुझे नहीं पता कि जो विधायक हैं वो अभी गुवाहाटी में है या नहीं। मतलब इस कदर कोई मुख्यमंत्री इस तरह से डिल्यूटेड हो सकता है?
हम्म हाँ, जब जबकि आपकी परमिशन के बिना तो कोई घुसे नहीं, वो सारी जो गाड़ियां दिखाई दी वो सब सरकारी गाड़ियों में होटल आए हैं।
और
बिल्कुल।
तो ये जो लोकतंत्र के साथ, मतलब अब अब आप लोकतंत्र के जो जितने खंबे हैं वो जिस तरह से इस खरीद बिक्री, मतलब इससे बड़ी खरीद बिक्री और क्या हो सकती है, और सारे लोकतंत्र को कब्जा में लेने वाला काम क्या हो सकता है कि आप सब कुछ कर रहे हैं और ये गर्व की बात आप बता रहे हैं कि नहीं जी हमने तो बहुत अच्छा काम किया, हम सरकार अब बनाने जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और अभी सर तीस पैंतीस साल में एक ऐसा परिदृश्य भारत की राजनीति में सामने आया है कि एक जमाना था जब आम जनता, क्योंकि मीडिया ऐसा कहता था, क्योंकि लोग ऐसा कहते थे, जो प्रभावशाली लोग थे, वो आम जनता में होती थी बात। जब कोई दल बदल करता था, कराता था, तो आया राम गया राम, लोग कहते थे ओह गंदी बात है ये, ये अच्छी बात नहीं है, कंटेम्प्ट, एक एक हिकारत की नजरों से आम जनता में देखा जाता था।
हम्म। मगर आम जनता में कहां कंटेम्प्ट है?
लेकिन आज देखिए, आज नहीं, इसलिए नहीं है अभिसार क्योंकि इंजेक्ट किया है मीडिया ने, यही चीजें इंजेक्ट की हैं लोगों के अंदर, लोगों को गलत विचारों के प्रति आदी बना दिया है।
क्योंकि मीडिया ने उस तरह से प्रभाव बनाया है।
यो न्यू नॉर्मल ये कह रही हैं, लोगों को आदी बना दिया है गलत को सही मानने के लिए, और ये इस देश के मीडिया ने किया
हम्म।
अब देखिए
है।
ए, एक हम्म।
2016 से 2016 से अगर आप उठा के देखिए, उत्तराखंड से सिलसिला शुरू हुआ सरकार गिराने का, अरुणाचल प्रदेश में 2016, गोवा 2017, दिल्ली में कोशिश की 2017, कर्नाटक 2019, मध्य प्रदेश 2020, राजस्थान में कोशिश की, और अब ये यानी नौवां राज्य 2016 से नौवां राज्य है जहां यही खरीद बिक्री, और मैं उनका जिक्र नहीं कर रही जहां सिर्फ तीन विधायक आपके थे और भाजपा ने सरकार बना ली, उनका जिक्र नहीं कर रही मैं।
हम्म। हम्म। मध्य प्रदेश, राजस्थान में कोशिश हुई। मैं बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
ये वहां है जहां पे बाकायदा बहुमत किसी और के पास थी।
तो एक तरह से ये ये राजनीति का न्यू नॉर्मल है। हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की अहमियत की। हमें ये ना भूलें कि देखिए Shiv Sena Uddhav Thackeray के नेतृत्व में बहुत अलग है। भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं चाहती कि इस Shiv Sena का सफाया हो जाए, और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? ऐसा इसलिए हो जाए ताकि हिंदुत्व की एकमात्र ठेकेदार जो है वो भारतीय जनता पार्टी हो जाए। वो भारतीय जनता पार्टी जो प्रधानमंत्री Narendra Modi, Amit Shah के नेतृत्व में उग्र है, तो मेरे ख्याल से Shiv Sena को जो सफाया करने की वजह बताई कोशिश की जा रही है, वो एक बड़ा पहलू यही भी है कि महाराष्ट्र में हिंदुत्व की जो पूरी जमीन है उस पर कब्जा BJP का हो जाए। उर्मिलेश जी।
बिल्कुल, मैं यही पहले अपने पॉइंट में कहा पंच में कि वो ये नहीं चाहते कि हमारे ही एजेंडे या हमारे ही एजेंडे के इर्द गिर्द कोई भी और पॉलिटिकल पार्टी रहे, हिंदुत्व के थोक विक्रेता हम रहे इस देश में, हमारे अलावा और कोई खरीद बिक्री न करे इसके नाम पर, यानी राजनीति और कोई ना करे।
हम्म हम्म
तो एक तो ये पहलू है और दूसरा पहलू एक और है अभिसार, कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने इतिहास में हमेशा उन दलों के साथ जिनके साथ अलायंस किया उनको बर्बाद किया।
बर्बाद कर दिया, बिल्कुल
उदाहरण के
खा गए उनको।
हमारे बिहार की मिसाल है।
तौर पे, उदाहरण के तौर पे गोवा, गोवा में महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी के कंधे पर चढ़कर भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र से गोवा पहुंची और आज
गोवा। सर बिहार देखिए ना, नीतीश का क्या
नीतीश का
नीतीश, लेकिन एक एक्सेप्शन, लेकिन एक एक्सेप्शन मैं आपको ये बताऊं, बहुत दिलचस्प बात आपने कही, महबूबा मुफ्ती, एजीपी, सबको ले लिए, सबको बर्बाद किया, लेकिन जेडीयू एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है, ये मानना पड़ेगा, क्योंकि आप समझ लीजिए कि कम संख्या में होने के बावजूद नीतीश कुमार जब तक जेडीयू के नेता हैं तब तक उनका सिक्का कायम है,
रुतबा था, क्या बन गए हैं वो। हम्म हम्म नहीं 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 जिस रीड नहीं नहीं नहीं
आ,
प्रशासन में किसी की परवाह नहीं करते वो।
नीतीश को नहीं, मैं मैं आपसे इसलिए सहमत नहीं हूं यहां पर उर्मिलेश जी, क्योंकि देखिए नीतीश को एक विकल्प के तौर पर पेश किया जा रहा था, बताया जा रहा था कि चुनौती दे सकते थे, मगर उन्होंने जो बार बार समझौते किए उस उनका पॉलिटिकल करियर खत्म हो गया।
और पूरा पॉलिटिकल करियर खत्म, कहाँ प्रधानमंत्री कैंडिडेट के तौर पे उनको पेश कर रहे थे।
नहीं, लेकिन अभिसार, अभिसार हमें, हमें इस बात को समझना होगा कि डिस्पाइट ऑफ के नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी खेमे के साथ आज से नहीं है, बहुत पहले से हैं।
हम्म
इनफैक्ट जब वो पार्टी से अलग हुए थे, समता पार्टी नाम की एक पार्टी बनाई थी, उस समय उन्होंने सीपीआईएमएल लिबरेशन के साथ अलायंस किया और बाद में जब वो BJP के साथ गए तो BJP के साथ ही रहे, लेकिन एकमात्र वो घटक हैं एनडीए के जो संख्या बल में कम होने के बावजूद उन्होंने, उन्होंने
हम्म ठीक है ठीक है हम्म हम्म लगातार चुनौती। मैं एक बहुत ही
जी, एक जी
मुख्यमंत्री पद पर कायम रहे।
संक्षिप्त में, एक मिनट, मैं बिल्कुल अलग मुद्दे पर एक बहुत ही संक्षिप्त में आपसे जवाब चाहता हूं ताकि हम अपने अगले पहलू का रुख करें। तीस सेकंड में जवाब चाहूंगा कि सोच की भी सेहरन पैदा होती है, क्योंकि देखिए जांच एजेंसीज आपके साथ हैं, अब महाराष्ट्र पुलिस भी आपके साथ होगी। अगले दो ढाई साल विपक्ष को जिस तरह से टारगेट किया जाएगा, अगर सत्ता BJP के हाथ में आ जाए तो सोच के भी सेहरन पैदा होती है भाषा।
जी हाँ, और ये लगता है कि जो पूरा बदले की कार्रवाई, क्योंकि देखिए ये बहुत हमें ध्यान रखना चाहिए कि महाराष्ट्र में अभी जो कर रहे हैं इसकी तैयारी उस दिन से थी जिस दिन Uddhav Thackeray ने शपथ ग्रहण की, तो वहां से जो निपटाने की पूरी कोशिश है, हमें नहीं भूलना चाहिए कि नवाब मलिक की कैसे गिरफ्तारी हुई, तो बदले की कार्रवाई पे जो स्टेट के खिलाफ सेंटर उतरा हुआ है, फेडरलिज्म का बहुत बड़ा सवाल है ये, जिस पे बात बहुत कम हो रही है कि आप एक चुनी हुई सरकार को किस तरह से डिसमेंटल करते हैं, पूरी तरह से खत्म करते हैं और ये बताते हैं कि हाँ हम बदला ले रहे हैं, हम आपको निपटाएंगे।
हम्म हम्म ठीक है हम्म हाँ हालांकि हालांकि इसका एक नैतिक पहलू यह है कि हम नहीं भूल सकते कि Shiv Sena और BJP एक साथ मिलकर उन्होंने ये मैंडेट हासिल किया था। तो देखिए, उस लिहाज से Uddhav Thackeray अगर ये दावा करते हैं या इनका पक्ष ये दावा करता है तो उसकी जमीन थोड़ी कमजोर है। अब हम रुख करना चाहेंगे आज की चर्चा के दूसरे पहलू का, और वो दूसरा है जांच एजेंसीज का बेजा इस्तेमाल। क्या है इस खबर का पंच, उर्मिलेश?
देखिए, मैं समझता हूं कि ये जो जांच एजेंसीज हमारे हमारे देश की हैं, ये कभी भी बहुत स्वतंत्र नहीं रही हैं, कभी। जो संवैधानिक संस्थाएं हमारी हैं उनमें एक एक लेवल पर कुछ एक संस्थाएं ऐसी थीं जो कमोबेश कभी स्वतंत्र दिखती थीं, कभी ऑटोनॉमस दिखती थीं और कभी बिल्कुल वो लैकी हो जाती थीं, बिल्कुल पिछलग्गू हो जाती थीं, जो भी हुक्मरान आता था या कोई कोई भी निजाम आता था, वो हमने देखा है। लेकिन आज की तारीख में तनिक भी स्वतंत्रता, तनिक भी स्वायत्तता एजेंसीज के पास नहीं बची है।
जी,
वो पॉलिटिकल पार्टी के एजेंट के तौर पे काम कर रहे हैं।
क्या है इस खबर का पंच, भाषा बताएं।
अभिसार, मेरा मानना है कि इस समय जो जांच एजेंसियों की स्थिति है यह खुला खेल फर्रुखाबादी टाइप हो गया है, पूरी नंगई पर उतरा हुआ है, कहीं से भी लाज नहीं है, कोई नियम कायदा कानून नहीं है। तकरीबन ये माउथ पीस बन गए हैं, प्रवक्ता बन गए हैं कि जैसे केंद्र चाहता है इसकी आप चाबी भरिए, आप उसको टाइट करिए, आप यहां पहुंचिए। और यह बात तकरीबन नीचे तक पहुंच चुकी है कि इसी तरह से जांच एजेंसियां काम करेंगी। यह भारत के नए नॉर्मल का एक अभिन्न हिस्सा हो गया है। अभिसार, क्या खबर का पंच है अभिसार?
भाषा, आपने जिस शब्द का इस्तेमाल किया कि वो भाजपा की माउथपीस बन गए, मैं उसे थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहूंगा। वो भारतीय जनता पार्टी की एक्सटेंशन है। इसका अर्थ क्या हुआ? मसलन अगर हम Eknath Shinde की बात करें, इनके पास एक बहुत ही मलाईदार मंत्रालय था, अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, और अगर इनके बैंक अकाउंट्स को खंगाला जाए तो बहुत दिलचस्प चीजें मिलेंगी। कई जानकार ये कह रहे हैं कि ईडी का एक बहुत बड़ा किरदार था Eknath Shinde को भारतीय जनता पार्टी की तरफ ढकेलने में, और ये Devendra Fadnavis के काफी करीबी भी माने जाते हैं। तो इस तरह से जांच एजेंसीज का इस्तेमाल किया गया। यह है इस खबर पर मेरा पंच। अब इस खबर को जो हम चर्चा करते हैं, जांच एजेंसीज का जिस तरह से इस्तेमाल हुआ उर्मिलेश जी, हमने अनिल देशमुख की गिरफ्तारी में देखा, नवाब मलिक की गिरफ्तारी में देखा, कई ईडी के नेताओं को जिस तरह से, कई Shiv Sena के नेताओं को जिस तरह से ईडी के फरमान आए, अनिल परब वगैरह, ये तमाम चीजें। और बात सिर्फ वहीं तक नहीं थी। देखिए एनसीबी ने किस तरह से शाहरुख खान के बेटे को टारगेट किया, क्योंकि शाहरुख खान के बेटे को टारगेट करना इनकी सियासत में फिट बैठता है। और फिर सुशांत सिंह राजपूत, उस मामले में भी देश की संघीय ढांचे की धज्जियां उड़ाई गई और उसके जरिए भी Shiv Sena सरकार, महा विकास अघाड़ी सरकार को टारगेट किया। यानी कि इन्होंने तमाम हदें पार कर दी हैं उर्मिलेश जी, जांच एजेंसीज की बेजा इस्तेमाल को लेके।
अभिसार, आठ साल में अगर आप देखिए तो जांच एजेंसियों के दायरे में सिर्फ दो तरह के लोग आते हैं, एक तो विपक्षी लोग और दूसरे ऐसे नौकरशाह जो सरकार से या सरकार चलाने वालों से तनिक असहमति रखते हैं। अगर तनिक भी असहमति है, अगर आप उनके एजेंट की तरह काम नहीं कर रहे हैं, उनके षड्यंत्र में आप शामिल नहीं हैं, तो आप कभी भी जांच एजेंसियों के दायरे में आ सकते हैं। आश्चर्यजनक है कि आठ साल में सत्ताधारी दल का एक भी नेता, एक भी नेता, एक भी ओहदेदार इन एजेंसियों के दायरे में आया ही नहीं।
हम्म।
इस देश में आता कौन है? विपक्षी या जो नौकरशाह जो किसी बात पर आपत्ति दर्ज कर देते हैं फाइल पर।
हाँ।
तो ये एक अजीब पहलू है। इसका मतलब संदेश क्या है?
मैं मैं आपके हाँ।
एक सेकंड, संदेश क्या है विचार इसका कि हे विपक्षी दलों के भ्रष्ट लोगों, अगर आपके पास भ्रष्टाचार का कोई रिकॉर्ड है सरकार के पास, अगर अपने को बचना है, अगर अपने को बचाना है, जायदाद को सुरक्षित रखना है, तो आ जाओ भाजपा में, आ जाओ सरकार में शामिल हो जाओ, तुम्हारा खैर मकदम होगा, एजेंसियों में जो भी मामला है वो खत्म हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
ये इसका संदेश है।
हम्म।
और इसीलिए अभी जो लोग गुवाहाटी में बैठे हैं, मैं नाम लेकर कह सकता हूं, लेकिन कई कई बार होता है कि नाम याद भी नहीं रहता।
हम्म। हम्म। हम्म।
अनेक लोगों को मैं बता सकता हूं, मैंने देखा कि जो हाल तक ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स के निशाने पर थे, अब जैसे एक महिला विधायक हैं Shiv Sena की, अभी हाल में उनको नोटिस गया, उन पर
हम्म। हाँ बिल्कुल।
हम्म।
छापा पड़ा और वो अभी गुवाहाटी में बैठी हैं।
हाँ। हाँ।
तो आप क्या कीजिएगा?
आप जानते हैं भाषा नहीं, आप जानते हैं भाषा ये जो ए, हाँ हाँ देख
तो एक तरह से एक तरह से मान लीजिए कि ये ईडी ऑपरेशन है, मान लीजिए अगर कहिए जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज पे शब्द इस्तेमाल होते हैं, तो हम ये मान सकते हैं कि महाराष्ट्र का जो पूरा खेल है ये ईडी ऑपरेशन, ऑपरेशन लोटस है कि नहीं है पता नहीं, लेकिन ईडी ऑपरेशन तो निश्चित तौर पे।
हाँ। हाँ हाँ।
और देखिए एक बहुत अहम बात अभिसार कि इसमें जो जांच एजेंसियां हैं, जिस तरह से उन्होंने पूरा नेक्सस पिछले ढाई साल में महाराष्ट्र की अगर पड़ताल की जाए, देखा जाए, तो आपको दिखाई देगा कि पूरी की पूरी एक एक चुन चुन कर, और जो भाजपा के बारे में उर्मिलेश जी कह रहे हैं कि एक वो वॉशिंग मशीन है, आपके जितने भी दाग हैं, खून का अपराध है, चोरी का अपराध है, दंगे का अपराध है, जैसे ही आप भाजपा में डुबकी लगाते हैं, हाथ मिलाते हैं, तो सारी की सारी चीजें धुल जाती हैं। लेकिन अब महाराष्ट्र वाले मामले में बहुत मामला क्लियर है कि यहाँ पर कुछ और करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आप ईडी और बाकी को खुला छोड़ दीजिए और आपको जो अपना मकसद हासिल करना है तमाम लोगों को, वरना दड़बे में चूहे की तरह विधायकों का जाना, जो सूरत वाली फोटो है बहुत अहम है, मुझे लगता है बार-बार हमें दिखानी चाहिए कि किस तरह से एक चुना हुआ प्रतिनिधि पुलिस खींच खींच के ले जा रही है, मीडिया पूछ रही है, वो कह रहे हैं और पसीने छूटे जा रहे हैं, जैसे लग रहा है कि कहीं के अपराधी हैं वो लोग।
हम्म। हम्म। बिल्कुल घबराहट है। यही नहीं, इनफैक्ट आपने जिक्र किया उस महिला विधायक का, मैं मीडिया रिपोर्ट भी पढ़ रहा था कि उसमें कुछ विधायक ये कह रहे थे कि भाई Eknath Shinde के साथ आने के बाद कम से कम हम चैन की नींद सोएंगे, <laughs> ईडी अब हमें परेशान नहीं करेगा। क्योंकि देखिए आखिरकार it boils down to mental peace, क्योंकि हो क्या रहा है, ईडी आपको बार बार बुलाता है, इनमें से कई बिल्कुल भ्रष्ट रहे होंगे। मगर जैसे कि अक्सर कहा जाता है ना, the process is the punishment. या आप ईमानदार भी हैं तो आपको लगातार परेशान किया जाएगा और उसी डर से जो है वो ये कदम भी उठा रहे हैं। उर्मिलेश जी, मैं कुछ और भी आपसे पूछना चाहता हूं, कितना पैसा खर्च हो रहा है? एक करोड़ तो कम से कम अब तक खर्च हो ही गया होगा। इनको दो दो फाइव स्टार होटल्स में प्लेन से उनका ट्रांसपोर्ट किया जाना, ये सब जांच का विषय है, ये सब जांच का विषय है। और देखिए कितना बड़ा मजाक चल रहा है ईडी के नाम पर और इन जांच एजेंसीज के नाम पर।
अब सर ये सब, ये तो कहेंगे ये तो यज्ञ हो रहा है, या तो पवित्र काम हो रहा है, वो तो ये कहेंगे, इस पर क्यों नज़र डालेंगे? देखिए ये एक दो करोड़ तो कुछ भी नहीं है। इस देश में किस तरह से राजनीति हो रही है, लोकतंत्र नाम की चीज़ को बिल्कुल, ये पॉलिटिकल पार्टीज को केवल डिसमेंटल नहीं किया जा रहा है हमारे यहाँ, पार्टी सिस्टम केवल खत्म नहीं हो रहा है, बहु बहुदलीय पार्टी सिस्टम जिसको कहते हैं, जो लोकतंत्र के लिए जरूरी है।
हम्म
किसी भी मुल्क में बहुदलीय लोकतंत्र अगर है तभी लोकतंत्र है, अदरवाइज नहीं वो बचेगा।
हम्म हम्म
लेकिन आज स्थितियां ये हैं कि पूरी राजनीति को डिसमेंटल किया जा रहा है और एक अजीब तरह के राष्ट्र को स्थापित करने की कोशिश की जा रही है, जिसको आप कह सकते हैं कि जिसमें किसी भी तरह की असहमति की किसी को इजाजत नहीं होगी।
जी बिल्कुल। मैं मैं इससे पहले कि अपने तीसरे पहलू का रुख करूं, एक बात कहना चाहता हूं अपने दर्शकों से। आप जवानों को पेंशन नहीं देना चाहते, आप अग्निवीर योजना लेकर आते हैं। पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, इन्फ्लेशन रिकॉर्ड तोड़ रहा है, ये तमाम पहलू है ना हमारे सामने। आम इंसान इसका सामना कर रहा है। आपने धर्म के धतूरे के जरिए उसे ब्रेन वॉश कर दिया, वो एक अलग मुद्दा है। मगर दूसरी तरफ ऑपरेशन लोटस के जरिए किस कदर लोगों को खरीदा जा रहा है, और यह नहीं कि सिर्फ महाराष्ट्र की बात है, एक अरसे से चला आ रहा है। ये तमाम मुद्दे क्या इस देश के आम जनमानस और जनता को नहीं उठाना चाहिए? चलिए अब इस कार्यक्रम के हम तीसरे पहलू का रुख करते हैं कि क्या मोदी विपक्ष मुक्त भारत चाहते हैं। खबर का क्या पंच है, भाषा बताएं।
देखिए, मेरा मानना है कि सिर्फ विपक्ष विहीन ही नहीं, वो यह भी सबक सिखाना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ Shiv Sena को जिस तरह से उन्होंने निपटाया कि जो सहयोगी उनके इशारों पे नहीं चलेंगे उनको भी खत्म करेंगे। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि विपक्ष की क्रेडिबिलिटी पूरे देश भर में आप खत्म कर देंगे। 2024 की तैयारी है कि आप सिर्फ हमें वोट दीजिए, वोट किसी और को देंगे तो भी हम उनकी सरकार गिरा देंगे। सरकार अंततः भाजपा ही बनाएगी, यह संदेश वहां ये देना चाह रहे हैं।
क्या है इस खबर का पंच, उर्मिलेश जी बताएं।
देखिए, मैं समझता हूं कि जो भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा सरकार है उसका लक्ष्य निश्चित रूप से हिंदू राष्ट्र की स्थापना है, और वो एक ऐसे राष्ट्र की स्थापना जिसमें मौजूदा संविधान रिलेवेंस की का रिलेवेंट रिलेवेंट बिल्कुल नहीं रह जाएगा। वो बना रहे न बना रहे अलग बात है। तो ऐसे लोग, ऐसे राष्ट्र में, हिंदू राष्ट्र में विपक्ष की कोई जरूरत ही नहीं होगी।
और इस खबर का क्या है पंच, मेरा पंच मैं आपको बतलाना चाहूंगा। देखिए, वैसे तो भाषा और उर्मिलेश ने इसके तमाम पहलू आपके सामने रख दिए, मगर मैं एक बिल्कुल अलहदा किस्म का पहलू रखना चाहता हूं। मोदी या भारतीय जनता पार्टी विपक्ष मुक्त भारत इसलिए भी कर पा रहे हैं क्योंकि इस देश का दुर्भाग्य है कि हमारे सामने एक नकारा विपक्ष भी है। एकाध दो क्षेत्रीय क्षत्रपों को छोड़ दिया जाए तो अधिकतर ऐसे हैं जिनकी कोई सोच नहीं है, जिनकी कोई विचारधारा नहीं है, जो ताकत के सामने घुटने टेक देते हैं, और इसी का फायदा भारतीय जनता पार्टी लगातार उठा रही है। तो चलिए इस पहलू की हम चर्चा करते हैं। भाषा, एक बात बताइए, हमने लगातार देखा कि जिनकी भी थोड़ी बहुत रीढ़ है, मसलन Mamata Banerjee, पूरे चुनाव के दौरान उनके कैरेक्टर असैसिनेट करना, उन्हें टारगेट करते रहना, मतलब इतने अश्लील बयान देते रहना।
जी।
Arvind Kejriwal, हालांकि वो मुझे कभी-कभी लगता है कि दोनों तरफ खेलते हैं, मगर जिस तरह से पंजाब में आई उनकी सरकार को टारगेट करना, आ, तो ये, और फिर ऑफकोर्स महाराष्ट्र का पूरा मॉडल हमारे सामने है।
जी।
इनकी पूरी कोशिश है कि जहां पर हम सरकार नहीं बना पाए, चाहे सामने वाले ने दो तिहाई बहुमत भी ले लिया है, और जहां हमें सरकार बनाना चाहिए था वहां पूरे रौद्र रूप से, प्रतिशोधात्मक तरीके से टारगेट किया जाता है।
जी, बिल्कुल सही है कि जो रिवेंज का मोड है, क्योंकि यहां पर देखिए केंद्र रिवेंज के मोड में है कि तुमने हमें नहीं चुना, हम तुम्हें बताएंगे। और इससे एक बहुत बड़ा सबक जो महाराष्ट्र के पूरे एपिसोड में हमें दिखाई दे रहा है अभिसार, वह यह है जब Uddhav Thackeray बोलते हैं कि ठीक है मैं हट जाता हूं, कोई शिवसैनिक बन जाए, आप आ जाओ शिंदे जी, आप बैठ जाओ यहां पर, तब देखिए बाजी किस तरह से पलटती है।
हम्म, हम्म,
वो कहते हैं नहीं, क्योंकि पैसा लिया हुआ है, सारी डील हुई है, वो कहते हैं नहीं मुझे मुख्यमंत्री नहीं बनना, मुझे ये गठबंधन तोड़ना है।
हम्म, हम्म।
तो निशाना विपक्ष है कि आपकी जो विपक्ष के और ढाई साल से
और नहीं, और ढाई साल से आपको याद नहीं आया, ढाई साल से आपको हिंदुत्व याद नहीं आया, अब जाके याद आ रहा है आपको।
भाई नहीं, और सब कुछ याद नहीं आया, इसका मतलब बहुत साफ है। ये बहुत अच्छी चाल इन्होंने चली थी, कहा कि भाई आपको मुझसे दिक्कत है, आप मैं हट जाता हूं। सवाल यहां सत्ता परिवर्तन का नहीं है, सवाल यहां यह है कि भाजपा की सरकार कैसे बने, क्योंकि हमें नहीं भूलना चाहिए महाराष्ट्र में Devendra Fadnavis को रातों रात सारे नियम हटाकर मुख्यमंत्री की शपथ दिलाई गई थी।
जी।
तो ये बहुत साफ है कि एजेंडा
हम्म, हम्म।
साफ है कि हमें बदला लेना है।
उर्मिलेश जी, अगर मैं आपका ध्यान खींचूं कुछ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बयानों की तरफ, मसलन Gajendra Singh Shekhawat दो दिन पहले कह रहे थे कि अगर सचिन पायलट ने साथ दे दिया होता तो राजस्थान से इनकी जो है सरकार चली जाती। निहायत ही शर्मनाक बयान जिसकी आलोचना की जानी चाहिए थी, जिस पर डिबेट होना चाहिए था, जो हेडलाइन होना चाहिए था, और यह कह दिया गया बयान इतने गर्व के साथ।
फिर आपको याद होगा जब कोरोना की पहली लहर के दौरान मध्य प्रदेश में सत्ता परिवर्तन हुआ था, तब एक चुनावी सभा में शिवराज सिंह चौहान ने कहा था कि भाई हमें फरमान सीधे पीएमओ से आया था और अगर सरकार नहीं गिरती तो मोदी जी की नाक कट जाती। ये लोग ये बयान इस तरह से बोल देते हैं कि एक तो ऐसा लगता है there is a divine right to rule, और दूसरा नैतिकता नाम की कोई चीज नहीं है। मतलब मजाक बन के रह गई एक पॉलिटिकल पार्टी जो कहती है we are a party with a difference.
देखिए अभिसार, ऑटोक्रेटिक जो रिजीम्स होती हैं या ऑटोक्रेटिक जो सोच वाली पार्टियां होती हैं, दरअसल उनके लिए आ, किसी असहमति, मतभेद या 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 एक लोकतांत्रिक जो मिजाज है उसका कोई मतलब नहीं होता है। आप राजस्थान की बात कर रहे हैं, आप मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं जहां वाकई हिंदुत्ववादी पार्टी मजबूत रही है, जिसकी ट्रेडिशन है बहुत पुरानी।
हम्म
आप तमिलनाडु की बात कीजिए ना, जहां कुछ भी नहीं रहा है आरएसएस BJP का हाल तक, आज काफी स्थिति मजबूत हुई है पहले के मुकाबले।
हम्म हम्म
वहां पर शशिकला, कोई याद है किसी को कि शशिकला भी हुआ करती थी जो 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 जयललिता की बहुत खासम खास थी, बिल्कुल खामोश हैं, जेल से निकलने के बाद बिल्कुल खामोश।
हम्म हम्म हम्म
पार्टी कहाँ गई? पार्टी का जो उनका उनका जो भतीजा या भांजा था वो क्या कर रहा है आजकल? Nobody knows.
हम्म
इस समय एआईडीएमके कौन चला रहा है तमिलनाडु में, कौन चला रहा है?
हम्म हम्म
तो दूर तक खेल है, कर्नाटक ही नहीं आंध्र में भी क्या हो रहा है, जगन रेड्डी। तो मेरा यह कहना है कि मौजूदा जो ये पार्टी है, दरअसल इसको अगर आप देखिए तो भारत में जो ढीला ढाला एक तंत्र स्थापित हुआ था आज़ादी के बाद, उसकी मियाद पूरी हो चुकी थी, क्योंकि लोगों ने आगे नहीं कैरी फॉरवर्ड किया कैसे मजबूत बनाया जाए।
हम्म जी जी
और बिल्कुल अंत में मैं इस बात को आगे रखना चाहता हूं कि मौजूदा तंत्र जो नया आया है, ढीले ढाले एक मिजाज वाले लोकतंत्र के बदले एक ऑटोक्रेटिक किस्म का एक एक हिंदू राष्ट्रवादी जो तंत्र आया है, इसके मुकाबले में ट्रेडिशनल विपक्ष सरवाइव नहीं कर सकता।
हम्म
एक नया विपक्ष चाहिए जो
ट्रेडिशन न सिर्फ
जी,
जन आंदोलनों पर आधारित हो, जो नए ढंग से अपने को इवॉल्व करे, अपने को डेवलप
हाँ
या यूं कहिए कि
करे।
न न सिर्फ
जो जमीन पे टिका भी हुआ हो, क्योंकि अभी भी आज की तारीख में जिन लोगों के जमीन पे
या देखिए, आप
हम्म हम्म
रूट्स हैं, चाहे वो तमिलनाडु हो, केरल हो,
तमिलनाडु हो, केरल हो,
हाँ
बंगाल हो, तो यहाँ पे आप जनता के पास जाने का आपने एक मैकेनिज्म बना रखा है, लोगों को पहुंच है आपकी और लोगों का भरोसा आपके पास है और लोगों के लिए आप काम भी करते हैं।
बिहार हो, थोड़ा बहुत।
हम्म
महाराष्ट्र में दिक्कत यह भी है कि आपने लोगों के बीच उस तरह का मैसेज नहीं दिया पिछले जब से आप चुनकर आए कि आप एक डिफरेंट पार्टी हैं, आप लोगों तक रीच कर रहे हैं।
हम्म
ये भी संदेश देने में Shiv Sena चूक गई क्योंकि चारों तरफ से घिरी भी हुई है।
हम्म
तो मुझे लगता है ये दिखाना चाहते हैं कि अब संघीय ढांचा मतलब मोदी जी का ढांचा है।
बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। और जाते जाते मेरी एक अपील प्रधानमंत्री Narendra Modi से भी। मोदी जी याद रखिएगा, हीरो बने रहने के लिए विलन का होना बहुत जरूरी है। अगर विलन ही खत्म कर दीजिएगा ना तो हीरो किस बात का। तो चलिए इस विपक्ष को विलन ही मान लीजिए, और इस विलन का बना रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये विलन खत्म हो जाएगा, जिसे आप विलन बताते हैं, मैं नहीं बता रहा हूं, जिसे आप विलन बताते हैं, आपका प्रचार तंत्र विलन बताता है, अगर ये खत्म हो जाएंगे तो कुछ दिनों बाद उस हीरो पर से जनता का मन उकता जाएगा। और ढेरों ऐसी मिसालें इतिहास में जहां ताकत का बेजा इस्तेमाल करने वाले लोग आखिरकार जनता की ताकत के सामने नतमस्तक होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में मेरे साथ शामिल होने के लिए। इंडिया की बात में बस इतना ही। आप सब इस कार्यक्रम पर अपनी राय हमें जरूर दें। अभिसार शर्मा, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए अनुमति। नमस्कार।